हेलो फ्रेंड्स, आज के डिस्कशन के लिए हमने हमारी दौड़ती भागती हुई ज़िंदगी में डे बाय डे महिलाओं में आने वाली समस्याओं में से एक समस्या को चुना है, जिसका डायग्नोज भी अक्सर जब हम एक्सीडेंटली जो है किसी अल्ट्रासाउंड स्क्रीनिंग के लिए जाते हैं और डॉक्टर हमें बताता है कि आपको जो है ये प्रॉब्लम है, तभी आपको पता लगता है। जनरली जो है लेडीज़ इतना भी अवेयर नहीं है कि उनको कुछ खास सिम्टम आ रहे हैं तो उनको जाके जो है अपना जो है अल्ट्रासाउंड स्क्रीन कराना चाहिए ताकि ये प्रॉब्लम की जो है अर्ली डिटेक्शन की जाए। तो फ्रेंड्स आप शायद समझ ही गए होंगे कि हम किस प्रॉब्लम की बात कर रहे हैं। फिर भी जो है मेडिकल टर्म्स में हम इस प्रॉब्लम को यूटेराइन Fibroid के नाम से जानते हैं, आम भाषा में जिसे बच्चेदानी में रसौली की समस्या कहा जाता है। तो इन फाइब्रॉइड्स को जो है लियोमायोमा भी कहा जाता है, जो कि यूट्राइन मायोमेट्रियम में स्मूथ मसल और फाइब्रस टिश्यू की बिनाइन ग्रोथ होती है। मतलब ये है कि ये कोई कैंसर नहीं है, लेकिन फिर भी अगर ये आपके यूट्रस में है तो इससे आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो हैं खड़ी हो जाती है। तो इसलिए जो है उसका अर्ली डिटेक्शन और अर्ली ट्रीटमेंट दोनों ही चीज़ें ज़रूरी होती हैं। तो आजकल जो है इसके ट्रीटमेंट के तौर पे जो है यूट्रस को रिमूव किया जाता है, जिसको कि हिस्टेरेक्टमी कहा जाता है। और क्योंकि जो है इस वजह से बहुत अर्ली भी बहुत लेडीज़ को यूट्रस रिमूव कराना पड़ जाता है। तो मेनली जो है ये लेडीज़ में जो अर्ली मीनोपॉज की समस्याएँ खड़ी होती हैं उसका भी एक कारण ये बताया गया है, क्योंकि जब यूट्रस रिमूव हो गया तो ऑब्वियस है आपकी मेंस्ट्रुएशन रुक जाती है। तो लेडीज़ की बहुत सारी प्रॉब्लम्स का कारण जो है यहाँ से स्टार्ट होता है। तो इसके बारे में बात करना भी जो है लाजमी है। तो आइए देखते हैं इसमें क्या कुछ प्रॉब्लम्स इसमें रहती हैं। मेन सिम्टम्स की बात सबसे पहले ज़रूरी है कि आपको थोड़ा आइडिया हो जाए कि हो सकता है आपको यूट्रस Fibroid हो रहा है और आपको जो है अपना जो अल्ट्रासाउंड है इसमें कराना चाहिए। तो सिम्टम जहाँ तक बात है, इसके जो सिम्टम है वो इस चीज़ पे डिपेंड करते हैं कि आपका Fibroid जो है कितने Fibroid यूट्रस में हुए हैं, मीन्स उनका नंबर कितना है, किस लोकेशन पे हैं और कितने साइज़ के हैं। तो इस हिसाब से ही आपको जो है सिम्टम अपीयर होते हैं। फिर भी कुछ कॉमन सिम्टम्स की अगर हम बात करते हैं तो इसमें जो है आपको पीरियड्स के बीच में या फिर पीरियड्स के दिनों में जो है हैवी ब्लीडिंग हो सकती है और हैवी ब्लीडिंग के साथ साथ काफ़ी ब्लड क्लॉट्स भी जो है आपको इसमें पीरियड में फेस करने पड़ सकते हैं। क्लॉटिंग की दिक्कत की अक्सर आपने सुना होगा लेडीज़ कंप्लीट करती हैं कि उनके पीरियड्स के टाइम पे उनको काफ़ी जो है ब्लड की गांठें आ रही हैं। तो इस इस पे जो इस ये जो सिम्टम को देखते हुए आपको ज़रूर जो है एक बार सोनोग्राफी कराना चाहिए। उसके बाद जो है आपको जो पेल्विस एरिया में, मतलब पेल्विस लोअर एब्डोमेन में या फिर आपको लोअर बैक एरिया में अगर ज़्यादा पेन रहता है तो ये भी Fibroid का एक सिम्टम होता है।
मेंस्ट्रुएशन के टाइम पे अगर आपका जो क्रैम्प्स का पेन है वो अचानक से बढ़ जाए तो आपको इस पर ध्यान देना चाहिए। इसके बाद आपकी जो यूरिनेशन की फ्रीक्वेंसी है, आपको जल्दी जल्दी यूरिन अगर जाना पड़ रहा है तो भी ऐसा हो जो है Fibroid की समस्या की तरफ ये इंडिकेट कर रहा है। इसके बाद इंटरकोर्स में जो है अगर आपको पेन ज़्यादा हो रहा है तो उस पर भी आपको Fibroid की तरफ जो है आपका इंडिकेशन को आप ध्यान में ज़रूर रखें। इसके अलावा जो है अगर आपके पीरियड आपके नॉर्मल फाइव टू सेवन डेज़ के पीरियड से ज़्यादा चल रहे हैं तो ये अपने आप में इंडिकेट कर रहा है कि आपके यूट्रस में कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आपको अपने लोअर एब्डोमेन में हर समय बहुत प्रेशर रहता है या फिर आपका एब्डोमेन जो है बहुत एनलार्ज और स्वेलअप आपको लगता है तो आपको ज़रूर जो है अपना अल्ट्रासाउंड स्क्रीनिंग के लिए इसमें जाने की ज़रूरत होती है, क्योंकि यहाँ पर जो है ये सब सिम्टम जो हैं एक इंडिकेट कर रहे हैं कि आपकी यूट्रस के साथ कुछ प्रॉब्लम है और जो मेन प्रॉब्लम जो आजकल देखने में आती है वो यूट्रस Fibroid की है। जितना जल्दी वो डिटेक्ट होगा उतना जल्दी आप उसके ट्रीटमेंट के लिए आगे जा सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो हैं अगर हम इसके कॉज़ की बात करें तो वैसे जनरली इसके जो है इटियोलॉजी जो है, जो इसके कॉज़ हैं वो अननोन बताए गए हैं कि कोई स्पेशल अलग से कारण नहीं दिया गया है। फिर भी कुछ रिस्क फैक्टर्स मतलब किन लोगों को होने की टेंडेंसी इस तरीके की दिक्कत ज़्यादा रहती है उसके बारे में हम ज़रूर बात कर सकते हैं। तो यहाँ पर रिस्क फैक्टर्स में सबसे पहले तो जो लेडीज़ जो है नली पेरेंट्स हैं, मीन्स जिनको कभी प्रेगनेंसी नहीं हुई, उनको यूट्रस Fibroid का चांसेस ज़्यादा रहता है। जो लेडीज़ ओवरवेट है, मीन्स ओबेसिटी की समस्या से जूझ रही हैं, उनको भी जो है Fibroid की समस्या जो है जल्दी घेर लेती है। तो और अगर किसी को जो है पीसीओएस जो पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम रहता है, ये प्रॉब्लम है तो भी जो है Fibroid बढ़ने की टेंडेंसी बढ़ जाती है। इसके अलावा अगर आपका एस्ट्रोजन लेवल काफ़ी हाई है तभी भी ऐसा हो सकता है। आप जो है बहुत फैटी डाइट अगर ले रहे हैं तो भी आपको Fibroid बढ़ने का चांस ज़्यादा है। और अगर किसी की फैमिली हिस्ट्री में ऐसा है तो ये अपने आप में एक रीज़न है जिसकी वजह से जो है आपको यूट्रस में Fibroid हो सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों पे आपको जो है बहुत ध्यान देना जो है इसमें ज़रूरी होता है। तो आप ज़रूर इस पे ध्यान दें और इन सब सिम्टम्स और रिस्क फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए आपको अपना रेगुलर स्क्रीनिंग ज़रूर कराना चाहिए अपने गायनिक से। और यहाँ पर अगर हम आयुर्वेद की बात करते हैं तो आयुर्वेद कहता है कि जब आपका कफ दोष प्रकोपित हो करके आपके आर्तव को दुष्ट करता है, आर्तव की दुष्टि के साथ साथ आपकी रस धातु भी इसमें दुष्ट हो जाती है, तब जो है आपके यूट्रस में Fibroid की इस तरीके की कोई भी ग्रोथ जो है वो स्टिमुलेट होती है।
तो इसको देखते हुए जो है हमें जो है आयुर्वेद में कुछ ट्रीटमेंट ऑप्शंस बताए गए हैं, जिसको आप इस्तेमाल करके अपने ऑफ कोर्स अपने डॉक्टर की सलाह के साथ में आप अपने यूट्रस Fibroid अगर एक लिमिटेड साइज़ तक है तो आप दवा से भी उसको ठीक करने कर सकते हैं। तो उसमें कुछ आयुर्वेदिक मेडिसिन्स के हम यहाँ पर नाम लेना चाहेंगे, जिसमें काफ़ी इम्पॉर्टेंट जो औषधियाँ हैं उसमें मेन जो है काशनार गूगल का प्रयोग किया जाता है। इसके साथ वृद्धिवादिका वटी काफ़ी इफ़ेक्टिव मेडिसिन के तौर पर इसमें है। आप जो है चंद्र प्रभावटी का प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ आयुर्वेदिक सिरप हैं जिसका इसमें प्रयोग किया जाता है, उसमें मेन अशोकारिष्ट का प्रयोग कर सकते हैं। पत्रांग आसव इसमें काफ़ी अच्छा असर देता है। लोद्रासव का काफ़ी अच्छा इम्पैक्ट यूट्रस Fibroid में देखा जाता है। तो फ्रेंड्स, ये सारी औषधियों का प्रयोग ज़रूर आप अपने डॉक्टर की सलाह के साथ और अर्ली स्क्रीनिंग के साथ जो है आप ज़रूर अपने यूट्रस Fibroid की प्रॉब्लम से बिना ऑपरेशन के भी निजात पा सकते हैं। लेकिन अगर साइज़ काफ़ी बढ़ गया है तो ऑब्वियसली आपको ऑपरेट के लिए भी जाना पड़ सकता है। तो ओवरऑल हम ये कहना चाहते हैं कि आपको जो है अपनी कोई भी इस तरीके की प्रॉब्लम को नेगलेक्ट नहीं करना चाहिए। एज़ अर्ली आप अपने डॉक्टर की सलाह के साथ जैसा ट्रीटमेंट वो आपको एडवाइस करते हैं आपको उसके साथ जाना ही चाहिए। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको आज की जानकारी पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब कर दें। Thank you so much friends for watching. Stay healthy, live well.